हलो एब्रिवन वेलकम टू मनमेकर आएम रजन कुमार खालिंदी और क्लास को कंटिन्यू करते हुए आज हम लोग देखने वाले हैं आवरेज यानि की आउसत की दुसरी क्लास ठीक है तो आप चाहे किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हो चाहे वो कोई साथ भी इस रोड यार्ड यो टीस वगेरा या फिर से फिर आप या कॉलेज प्लेस्मेंट वगेरा किसी भी चीज की आप तयारी कर रहे हो जिसमें क्वांटिटीव एक्टिट्यूट का सेक्शन होता है तो यह क्लास आपके लिए है ठीक है तो जिस तरह से अभी तक हमने पिछले क क्लास में इस चैप्टर को टाइफ वाइज और सौर्टकट मेथट से सॉल्व किया है उसी तरह आगे भी इसको देखते है और कितने तरह के टाइप होते है एवरेज के चैप्टर पे ओके इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर टेलिग्राम में जाकर सर्च करना ये हाट्वर्क लिमिटेड वहाँ पर ये मिल जाएगा यहाँ पर आपको पीडिएप नोट्स वगेरा सारा कुछ अविलेबल करा दिया जाता है ठीक है तो अब तक हमने जो क्लास किये है जैसा कि मैंने पहले क्लास में बोला था कि अवरेज में total 7 तरह के 7 टाइप के कोश्चन होते है जिनमें से 4 टाइप के कोश्चन हमने पहले क्लास में देख लिया और जिस तरह से मैंने softcut method यूज किया है जो solve करने से आपको कम से कम time लगा होगा तो उसी तरह के और भी types के देखेंगे method की किस तरह से आप question को असानी से कम से कम समय पे बना पाओ ठीक है तो type 5 के शुरुआत करते है type 5 हमारा क्या था type 5 था mistake based ठीक है type 5 क्या था mistake based था तो इसमें क्या होगा कुछ mistake को अगरे दिया हुआ रहेगा वो mistake को सुधार के आपको average find करने को बोलेगा ठीक है तो इसमें क्या हुआ कि पचास संख्या का कोई था पचास संख्या का कोई अउसर था जिसका 36 है बाद में देखा गया कि जहां पे आपको लेना था 23 पता चला कि एक संख्या 48 है जहां पे 48 के जगा क्या क्या 23 ली गई थी मतलब 48 लेना था और 23 ली गई थी देखो तो इसको बनाओगे अगर एक्स मानकर मतलब अगर बुक वाले मेथट पे चले तो थोड़ा लेन्दी भी हो जाएगा और एक्स मानकर बनाए तो थोड़ा कल्कुलिटिव भी हो जाएगा ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे डारेक्ट सौटकट पे चलते हैं तो देखो क्या दिया हुआ हुआ है कि 50 संख्या है जिसका एवरेज किसे निकालते हैं हम लोग इसी तरह निकालते हैं तो एवरेज कितना दे रखा हुआ है 36 दे रखा हुआ है यह दे रखा हुआ है उसके बाद आगे जैसे कोशन में बोला है उसी तरह हमें क्या करना है बढ़ते चले जाना है तो यह बोल रह था हमारा 48 और गलत नंबर क्या था हमारा 23 तो इन दोनों का अगर हम लोग gap निकालेंगे इन दोनों का अगर minus करें तो इन दोनों को अगर minus करते है तो यह क्या हो जाएगा यह आजाएगा हमारा 25 ठीक है यह निकल कर आगया हमारा 25 तो जो पूरा संक्या है उसमें हमारा 25 का changes आ रहा है ठीक है कितने का changes आ रहा है 25 का अब अगर 25 को हम लोग क्योंकि total संख्या कितना है 50 है तो इससे हम लोग divide करके देखें तो इससे divide करने के बाद क्या हो जाएगा ये हमारा निकल कर आ जाएगा कितना आएगा ये हो जाएगा 0.5 कितना आ रहा है 0.5 का changes आ रहा है average में तो क्या करेंगे इन दोनों को add कर देंगे तो 36 plus 0.5 that is equal to 36.5 तो जो हमारा सही अवसत निकल कर आएगा वो कितना होगा 36.5 option is the right answer ठीक है तो इसी तरह सवाल को बनाना है आगे देखो आगे क्या बोला पांच छात्रों के अंखों का अवसत 50 पुराप्त किया गया बाद में पता चला कि एक छात्र का अंख 25 के जगा 20 ले ली गई तो सही अवसत क्या है कितना था पांच छात्र लोग है ठीक है पांच छात्रों का यानि कि पांच का average कितना दे रखा हुआ है पचास average दे रखा हुआ है और क्या बोला कि सही कितना था एक छात्र का अंख 25 के जगा 20 ले ली गई ठीक है यानि कि 25 क्या था 25 उसको लेना था करेक्ट किया था 25 था लेकिन गलती से वो क्या ले लिया पांच ले लिया गलत क्या है तो 20 है तो इन दोनों का अगर हम लोग difference निका ले इनको minus करें तो कितना आएगा गलते मेरा पांच आएगा ठİक है तो संख्या मेरा क्या निकल कर आ गया changes मेरा कितने के हो रहा है 5 का हो रहा है ठीक है और कितने छात्रों का है तो 5 लोग है तो इसको divided by 5 करेंगे तो कितने निकल कर आ जा रहा है 1 निकल कर आ जा रहा है ठीक है चिंजिस कितने हो का हो रहा है एक का अब सही आउसत निकालने के लिए क्या करेंगे इन दोनों को add कर देंगे तो add कर देते हैं 50 plus 1 that is equal to 51 तो सही जो आउसत हमारा क्या होगा 51 होगा ठीक है option में तो 51 दिख नहीं रहा है ठीक है तो इसका answer क्या होगा हमारा answer होगा 51 ही इसका answer होगा option by mistake लिखा गया होगा बट इसका answer क्या होगा 51 ये correct कर लेना ठीक है 51 होगा ओके चलो आगे बढ़ते है next क्या दे रखा हुआ है 10 छात्रों के अंखो का अउसत 63 प्राप्ट किया गया बाद में पता चला कि एक छात्र का अंग 70 के जगा 40 तथा दुसरे छात्र का अंग 60 के जगा 50 ले ली गई है तो सही अउसत क्या है ठीक है तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है यहाँ दो चीज है एक दो जैसे बोल रहा है उसे तरह चलते हैं हम लोग कितने चात्र लोग है टोटल चातर जो है 10 चातर है इसका जो average दे रखा हुआ है 10 चातर का average कितना दे रखा हुआ है 63 दे रखा हुआ है अब देखो आगे क्या बोर रहा है बाद में पता चला कि 1 चातर का अंक 70 के जगा 40 ठीक है कितना लेना था 70 लेना था सही कितना मतलब correct अंक क्या था 70 था लेकि मतलब लेना था 60 लेकिन ले कितना लिया ले लिया है 50 ठीक है गलते से क्या ले लिया 50 ले लिया है तो अब देखते है टोटल करेक्ट अंक हमारे पास कितना है तो टोटल करेक्ट अंक हमारे पास है 130 और टोटल रॉंग जो गलत डाटा लिया गया है वो कितना है वो है 90 ठीक है तो यह हो गया अब क्या है कि अब क्या करना है आपको अब इन दोनों के बीच का हम लोग क्या करत है गैप निकाल लेते हैं सही सही कितना आँख है सही ऐंख है हमारे पास one thirty और गलत data कितना ले गया है नबे लिया गया है तो एक chaptersche of 30 में से 90 को minus कर देंगे ठिके कटा देंगे तो 130 minus 90 कितना हो जाएगा यह आपका आ जाएगा forty ठिक मैं तो कितना आ जा रहा है 40 आ जा रहा है चेंजे कितना का आ रहा है 40 अंखों का चेंजे जा रहा है अब इसका average निकाल देते हैं तो average कितना हो जाएगा यहाँ पर कितने चातर है 10 लोग है तो 10 चातर है 0 से 0 कैंसल यानि कितना आ गया 4 आ गया ठीक है अब सही average निकालने के लिए क्या करेंगे इन दोनों को हम लोग add कर देंगे तो 63 plus 4 that is equal to 67 तो हमारा answer क्या निकल कर आ जा रहा है सही औसत जो है वो 67 निकल कर आ जा रहा है तो इसी तरह से आपको solve करना है ज्यादा lengthy और Calculative नहीं बनाना है method को और question देखके डरना भी नहीं है कि इतना बड़ा question है कैसे solve करेंगे तो direct आप shortcut easy way में इस तरह से question में जो लिखा हुआ है आगे बढ़ते जाओ ऐसे solve करो और इसलिए आपका answer आ जाएगा ठीक है आगे देखते हैं आगे क्या है type 6 अब दूसरे type पर पढ़ते हम लोग type 6 पर तो type 6 हमारा क्या था cricket बेस्ट था ठीक है inning based cricket और cricket score और inning based के सवाल इसमें आपको दिखने मिलेंगे type 6 में तो type 6 के question में किस तरह के सवाल रहते हैं एक किरकेटर अपने चार पारियों में क्रमसा 48, 46, 45 और 44 रन बनाता है वह अपने 5 पारियों में कितना रन बनाएं कि इनके रनों का आउसत 50 हो ठीक है तो देखो इसको भी कैसे करेंगे अगर आप x के थूरू चलते हो मतलब अगर थोड़ा calculation वाले पार्ट में तो उसके लिए कैसे solve करेंगे यह हो जाएगा आपका 48 मतलब कितने इनिंग है चार इनिंग है 48 प्लस 46 प्लस 45 प्लस 44 और 5 इनिंग का हमें पता नहीं है कि 5 इनिंग में वो कितना करेगा ठीक है तो divided by 5 हो गया equal to average कितना आना चाहिए average आना चाहिए 50 आना चाहिए तो इसको solve करने के बाद जो आपका x का value आएगा वही आपका answer हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से solve करने से भी answer आ जाएगा बट यह थोड़ा क्या है more calculated हो जाएगा और थोड़ा lengthy हो जाता है तो हम लोग थोड़े shortcut चलते है shortcut करते है इसको तो कैसे करेंगे कितने inning है first inning second inning third four और fifth पांच inning की बात की गई है ठीक है तो पांच इनिंग की बात की यह है, average कितना लाना है, उसे 50 लाना है, average कितना लाना है, 50 लाना है, ठीक है, average हमें कितना लाना है, 50 लाना है, अब क्या बोर रहा है, कि first इनिंग जो है, पहला इनिंग में कितना आ रहा है, पहला इनिंग में 48 आ रहा है, दुसरे इनिंग में 46 र रन बनाएगा ठीक है अब क्या करेंगे इन लोगों का difference निकाल लेंगे हम लोग तो difference निकाल लेते हैं इसका कितना हो गया यह हो जाएगा हमारा 2 और यह हो गया 4 यह हो गया 5 और यह हो गया 6 और यह तो हमें पता नहीं है यह इनिंग तो इसको 50-0 कर दो तो यह हो गया हमारा 50 अब क्या करेंगे आपस में इसको add कर देते हैं ठीक है तो इसको आपस में जब add कर देते हैं तो क्या हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा 5,6,7 तो ये हमारा निकल कर रहा जा रहा है 67, कितना निकल कर रहा रहा है 67, तो 5th inning में इसको कितना run बनाना पड़ेगा 67 run बनाना पड़ेगा Option A, तो इस तरह से अगर आप बनाते हो, आप इसको इस तरह से अपने तीन पारियों में करमसा 46, 52, 54 रन बनाता है वो अपने 4 पारी में कितना रन बनाए कि इसके रनों का आउसर 55 हो ठीक है क्या बोला कितने इनिंग है तो 4 इनिंग हो रहे है ठीक है 3rd and 4th चार इनिंग की बात की गई है और इसका अवरेज कितना आना चाहिए 55 आना चाहिए अवरेज 55 आना चाहिए ठीक है पहले इनिंग में कितना बना रहा है 46 दूसरा इनिंग में कितना बना रहा है 52 तीसरे इनिंग में कितना बना रहा है 54 और last inning का हमें पता नहीं है, last inning हमें क्या करना है find करना है ठीक है, तो अब क्या करते है अब हम इनका difference find कर लेते है minus कर लेते है, तो 55 में से 46 गया कितना हो गया, ये हो जाएगा आपका 9 और ये हो गया 3, ये हो गया 1 और ये तो हमें पता नहीं है तो ये हो गया 55 अब क्या करेंगे आपस में इसको add कर देते हैं आपस में add करने के बाद ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा आपका 68 ठीक है तो कितना run चाहिए इसको fourth inning में fourth inning में इसको चाहिए हमें 68 run इसे बनाना पड़ेगा तब जाके आउसत केतना निकलेगा 55 निकलेगा तो option C यहाँ से क्या हो जाता है right answer हो जाता है अगला सवाल देखो अगला क्या है type 7 type 7 last type पे हम लोग पहुँच गया है आउसत के तो last type में क्या था age related question आपको मिलेंगे age related question average के ठीक है average के age related आयू संब्धित question आपको देखने को मिलेंगे इसमें अब देखो इसमें क्या बोला 11 आदमी का आउसत आयू 23 वर्स है अगर एक आदमी को हटा दिया जाये तो आउसत आयू 1.5 वर्स घट जाती है तो वह आदमी का आयू क्या होगा यह हमें पता करना है तो जैसे question में दिया है बस उसी तरह जाना है ठीक है तो क्या दिया हुआ है 11 आदमी है जिसका आउसत आयू कितना दे रखा हुआ 23 यह दे रखा हुआ ठीक है अब देखो मैंने पहले ही आपको बताया था जब भी आपको average से summation में निकालना हो तो क्या करते है जो भी average दिया हु हुआ है और जितने quantity जितने number का average है उसको multiply कर देते है तो वो summation के form में आ जाता है ठीक है तो इसको 23 into 11 करेंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा हमारा 253 253 निकल कर आ जाएगा ठीक है अब यह तो हो गया first line second line चलते है क्या बोल रहा है अगर एक आदमी को हटा दिया ज ठीक है टेन में दस आदमी होने से क्या हो रहा है और 17.5 निकला यह में तो इसको अगर एक और सधार को आ चल रहा है तो यूटीज धार घवा है मतलब बहुत जा रहा है तो इसको तो अगर है अदमेर São मैट है ए मतलब घट जा रहा है तो यह हो जाएगा यह आजाएगा हमारा 21.5 तो 21.5 यह हो जाएगा यहां पे 10 आदमी लोगों का आउसत एज आउसत आयू ठीक है तो 10 इंटू मतलब 21.5 इंटू 10 that is equal to क्या हो जाएगा 215 तो 10 आदमी का आउसत एज इतना है तो समेशन कितना हो जाएगा 215 अब क्या करना है हमें दोनों पता है बस इन दोनों को आपस में माइनस कर देना है तो क्या हो जाएगा माइनस करने से 253 में से 215 अगर माइनस करें तो यह हमारा निकल कर आ जा रहा है 38 तो हमें क्या निकालने को बोला था जो वो आदमी चला गया उसका आयू क्या है तो उसका आयू कितना है 38 आयू है उसका option C is the right answer ठीक है इसी तरह solve करना है आगे देखो 36 छात्रों का समो का आउसत आयू 14 वर्स है अगर एक सिक्षक की आयू को सामील करने पर आउसत आयू 1 वर्स बढ़ जाता है तो सिक्षक का आयू क्या होगा ठीक है जैसे जैसे sentence बोला है बस उसी तरह इसको mathematics form में convert करना है कैसे बोला है देखो 36 छात्रों लोग है इसका आउसत आयू जो दे रखा हुआ है वो दे रखा हुआ है 14 ठीक है अब क्या करेंगे इससे हम लोग पता कर लेंगे कि summation कितना होगा 36 into 36 into 14 अगर इसको calculate करते है तो यह हमारा निकल करा जाता है 504 ठीक है और आगे क्या बोला next sentence में क्या बोल रहा है कि सिक्षक उसमें सामील हो रहा है मतलब एक आदमी जो है इसमें क्या हो रहा है सामील हो रहा है जब सामील हो रहा है तो कितने लोग हो जाएंगे total 37 लोग हो जाएंगे अब 37 लोग हो जाएंगे तो आउसत आयू में क्या changes आ रहा है आउसत आयू में हो जा रहा है 15 वर्स हो जा रहा है तो यहां पर इसका हम लोग समिशन निकाल लेते है 15 in to 37 तो यह आ जाएगा हमारा 555 ठीक है यह निकल कर आ गया अब हमें जो है सिक्षक की आईउँ निकालना है तो इस चक्षक की आयू निकालने के लिए कुछ नहीं करना है इन दोनों को आपस में माइनस कर देना है इन दोनों को इन दोनों के बीच का गैप निकाल लेना है तो इन दोनों के बीच का गैप कितना आ जाएगा इन दोनों के बीच का गैप आ जा रहा है हमारा 51 तो जो teacher नया add हुआ उसका age कितना है उसका age है 51 ठीक है तो आउसत जो है आउसत में total साथ तरह के हमने साथ type के question हमने देखे और इन type के question को किस तरह solve किया जाता है short cut method से असानी से easy language में और जल्द से जल्द ताकि आप exam में ज्यादा question attend कर पाओ यह सारा तरीका हमने देख लिया अब आप कोई सा भी book उठालो या कोई सा भी previous year का question उठालो या कहीं का भी सवाल उठालो और यह methods use करो अगर आप से सवाल ना बना इस method से तो फिर बोलना और ज इसके बाद के class में हम लोग क्या करेंगे कुछ question लिकर आएंगे average के और उसको practice करेंगे in method से ही और यह सारे question जो रहेंगे वो आये हुए अब तक के सारे exam से लिए हो रहेंगे ठीक है तो यह जो सवाल दे रखा हुआ है question of the day में इसका answer आपको नीचे जाकर comment में करना और को बिना pain उठाए आप इस सवाल को solve कर सको ठीक है अगर आपने class अच्छे से क्या होगा तो बिना pain उठाए भी आप इसको solve कर दोगे तो यह अच्छा लगा होगा वीडियो तो चैनल सरी इसके like कर देना इस वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ share करना और अब तक चैनल को subscribe नहीं क्या है तो subscribe कर देना thank you